तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे पौधों की देखभाल के बारे में। कैसे आप अपने पौधों को, जो आपके पौधे मर रहे हैं, अच्छे से ग्रोथ नहीं कर रहे, उन्हें सही कर सकते हैं। तो मेरे भी कुछ पौधे हैं, मैं पहले आपको वो दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये बिगोनिया के प्लांट हैं। आप देख सकते हैं कि इनकी जो ग्रोथ है वो बिल्कुल भी नहीं हो रही और पौधे मर रहे हैं। तो आपके पास भी ये जो प्रॉब्लम है वो आती होगी, आपके पौधे भी इस तरीके से ख़राब होते होंगे। ये देखिए, ये सननेरिया के पौधे हैं, ये देखिए बिल्कुल जीरो हो चुके हैं, पत्तियां पीली हो चुकी हैं। तो अगर आपके भी विंटर फ्लावरिंग प्लांट्स और उनके अलावा परमानेंट प्लांट जैसे ये एग्लोनिमा के पौधे आप देख सकते हैं किस तरीके से ख़राब हो रहे हैं, तो इन पौधों को आप दोबारा से सही कर सकते हैं। कैसे आपने करना है, चार से पाँच पॉइंट हैं जो मैं आपको पूरी डिटेल में आज बताऊंगा। मैं कोई ऐसा फर्टिलाइज़र नहीं बताने वाला जो जादुई फर्टिलाइज़र हो जो आपके पौधों को दस पंद्रह दिन में हरा भरा या घना कर देगा। टाइम लगेगा क्योंकि सर्दी के बाद पौधे दोबारा से सही होने में टाइम लेते हैं। तो किस तरीके से आप जल्दी इन्हें कवर कर सकते हैं, किस तरीके से जल्दी से इनसे आप ग्रोथ ले सकते हैं, फूल ले सकते हैं, वही आज मैं चार पांच बातें आपके साथ शेयर करूंगा। तो मेरे साथ माली भी हैं, वो भी आपको कुछ ऐसी बातें बताएंगे जिनसे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। तो इसीलिए आप वीडियो को बिना मिस किए वीडियो को पूरा ज़रूर देखना, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि प्लांट्स के रिलेटेड नई नई वीडियो, नई नई टिप्स आपको जो है वो मिलती रहेगी। तो दोस्तों, किस तरीके से आपने अपने पौधों की केयर करनी है, किस तरीके से ज़्यादा फूल लेने हैं, पहले मैं बात कर लेता हूं अपने माली ऋषिपाल जी से। उनसे पूछ लेता हूं कि अगर पौधे अच्छे से नहीं चल रहे, पत्तियां पीली हो रही हैं, तो मेन रीज़न क्या है, मेन कारण क्या है। वो अभी काम कर रहे हैं, जो पौधे ख़राब हो रहे हैं उन्हें साइड पर निकाल रहे हैं, उनका ट्रीटमेंट अलग से करेंगे, जो पौधे अच्छे से चल रहे हैं उनको वो अलग कर रहे हैं। तो चलिए इनसे बात करते हैं और जानते हैं कि किस तरीके से पौधों को हम मरने से बचा सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक जरूर कर देना। तो ऋषिपाल जी, आप हमें बताइए कि ये जो पौधे हैं, हमारे पौधे भी थोड़े से जो डाउन हो रहे हैं, जैसे कि इनकी ग्रोथ होनी चाहिए थी लेकिन ग्रोथ अच्छी नहीं हो रही, ये पहले से ज़्यादा ख़राब हो रहे हैं, बढ़ने की बजाय ये मर रहे हैं। और इसी तरह से जो मेरे दोस्त हैं जो मेरी वीडियो देखते हैं या फिर जो हमारे पास कस्टमर नर्सरी में पौधे लेने के लिए आते हैं, उनके पौधे भी इसी तरह से चलते नहीं हैं, ख़राब हो जाते हैं। तो ये कारण बताएं कि क्या कारण है और किस तरीके से वो अपने पौधों को सही कर सकते हैं, किस तरीके से फूल ले सकते हैं।
ऐसा पौधे मरने के दो कारण हैं।
ओके।
आठ दस दिन से इनको धूप नहीं मिली है।
ओके, आठ दस दिन से धूप नहीं मिली इन्हें।
हाँ, और इसमें तो इसमें पानी पाते रहे आप सब।
ओके।
जब पानी जब इसमें से फंगस लग गई है।
ओके।
और फंगस लगने के बाद इसलिए पत्तियां इसकी पीली पड़ गई।
ओके।
हाँ, इसके अब दूसरा कारण ये है कि इनको धूप में रखें और पानी हफ्ते में दो बार दें और हाथ से टच कर लें कि टाइट है मिट्टी तो तो पानी दें, अगर गीली है तो पानी ना दें।
ओके। ओके। Okay okay.
और बूटे आपके बहुत धूप निकलने लग गया, बहुत अच्छी ग्रोथ करेंगे।
ओके।
तो दोस्तों दो कारण हैं, इनका कहने का मतलब यही है कि दो कारण हैं जिसके कारण आपके पौधे अच्छे चलने की बजाय ख़राब हो रहे हैं। एक तो कारण यही है कि जैसे कि आठ दस दिन धूप नहीं निकली लेकिन पानी आप रेगुलर देते रहे हैं, जिसके कारण आपके पौधों में जो नमी है वो ज़्यादा हो गई, जो सॉइल में नमी है वो ज़्यादा हो गई। नमी ज़्यादा होने के कारण फंगस लग गई, क्योंकि धूप निकली नहीं है, फंगस लग गई। फंगस लगने से क्या हुआ कि जो आपके पौधे की रूट्स हैं वो डैमेज होने लगी हैं, जिसके कारण आपके पौधे ख़राब हुए हैं। अगर हमारे पास नर्सरी में हमारे कुछ पौधे ख़राब हुए हैं, हमारे पौधों ने अच्छी ग्रोथ नहीं की है, जैसे ये देखिए ये सालिवा का पौधा है, अच्छी ग्रोथ नहीं की, ये पत्तियाँ ऊपर से पूरी पीली हो चुकी हैं। तो रीज़न क्या है कि इसकी जो सॉइल है वो काफ़ी ज़्यादा गीली थी, उसमें नमी थी, इसमें फंगस लगी है। फंगस लगने के कारण पौधे की जो ग्रोथ है वो बिल्कुल रुक चुकी है। तो आपने क्या करना है कि अभी पानी जो है वो, जैसे कि हमारे ऋषिपाल जी ने हमें बताया कि पहले सॉइल को टच करें, टच करने के बाद अगर हार्ड है तो पानी दें, अगर हार्ड नहीं है तो आप क्या करें कि पानी देने की आपको ज़रूरत नहीं है। तो नमी जो है उसे आप थोड़ी सी ड्राई होने दें, सॉइल को नमी ख़त्म हो जाए तो ही आप पानी दें। इस तरीके से आपके पौधे अच्छी ग्रोथ करेंगे। और जैसे कि इन्होंने एक बात और बताई जो मेरे को बहुत अच्छी लगी कि इस समय आप जितना हो सके अपने पौधों को धूप में रखें। अगर आप धूप में नहीं रखेंगे तो आपको रिजल्ट अच्छा नहीं मिलेगा। तो ऋषिपाल जी और एक बात बताइए कि अभी इन्हें जो खाद है वो देने की ज़रूरत है या खाद किस समय देनी चाहिए, क्योंकि काफ़ी जो मेरे दोस्त हैं उन्हें यही नहीं पता कि जो खाद है वो किस समय देनी है और कैसी खाद देनी है अपने फूल वाले पौधों में। जितने भी ये सर्दी वाले फूलों वाले पौधे हैं इनमें कौन सी खाद देनी है और किस समय खाद देनी है, मंथ में कितनी बार वो खाद दे सकते हैं।
ऐसे महीने में खाद एक बार देनी है, वर्मी कंपोस्ट आती है उसको, और या गोबर की खाद जो दो साल पुरानी होनी चाहिए।
ओके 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 ओके
उसके बाद आप एक गमले में बीस ग्राम दे सकते हैं एक महीने में।
एक महीने में, ठीक है।
हाँ जी।
तो एक बात और बताएं कि अगर फिर भी पौधों की ग्रोथ अच्छी नहीं होती तो इसके अल्टरनेट और को कौन सी खाद दे सकते हैं, जहां उन्हें वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद जो है वो कहीं से नहीं मिलती तो वो कौन सी खाद दे सकते हैं?
अगर वर्मी कंपोस्ट और गोबर खाद से बूटे ग्रोथ नहीं कर रहे, उसके बाद आप उसमें डीएपी दे सकते हैं पाँच से दस दाने के बीच, बस ये महीने में एक बार।
ओके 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 डी महीने में एक बार, उससे पौधा अच्छी ग्रोथ करेगा।
हाँ हाँ, बहुत अच्छी ग्रोथ करता है फिर।
ओके ओके और जो एन पी के है, एन पी के उन्नीस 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 है, क्या उसे भी एक चम्मच पानी में डालकर दे सकते हैं?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ, एन पी का उन्नीस उन्नीस हैगा।
हाँ
हाँ, एक चम्मच, एक चम्मच लेकर पानी में डाल के वो, वो भी दे सकते हैं, उससे फंग, जो फंगस नहीं लगेगी उस पर, बूटे पे।
हाँ ओके ओके, उसे फंगस नहीं लगेगी, ऊपर ऊपर देना है।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
अगर पहले से फंगस लगी है, जैसे कि आपने बोला कि आठ दस दिन धूप नहीं निकली जिसके कारण जो हमारी ये पॉलीथीन्स हैं या फिर जो गमलों में लगे हुए पौधे हैं उनमें फंगस लग गई, धूप नहीं निकली आठ दस दिन और नमी ज़्यादा रही सॉइल में, तो अभी फंगस से वो अपने पौधों को कैसे बचा सकते हैं? जैसे कि ये ऊपर से भी पत्तियाँ पीली हो रही हैं, ये मैरी गोल्ड की भी और जैसे ये मैंने सारिका की भी दिखाई, तो इन्हें वो कैसे सही कर सकते हैं, ये हमें बताइए कि फंगस को कैसे वो गायब करें, फंगस से अपने पौधों को कैसे बचाएं।
फंगस जैसे आप फंगस ले जाती है और गमलों में लगी हुई है तो उनकी नहीं ख़त्म हो रही तो उसका एक ही आइडिया है उसकी गुड़ाई करें पहले।
हम्म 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 ओके ओके, पहले आपने गुड़ाई करनी है।
हाँ जी और गुड़ाई करने के बाद उसमें एक चम्मच हल्दी आती है वो उसमें डाल सकते हैं।
हम्म हम्म ओके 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 ओके,
हाँ चौबीस घंटे तक उसमें पानी ना पाएँ।
पानी नहीं देना उसमें गुड़ाई करने के बाद,
उसके बाद उसकी हाँ उसकी फंगस बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी।
फंगस बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी।
हाँ जी हाँ।
ओके ओके, और अगर उन्हें मार्केट से फंजीसाइड पाउडर मिलता है तो वो भी यूज़ कर सकते हैं, वो भी।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी वो भी कर सकते हैं।
ओके ओके, तो दोस्तों अगर फंगस लगी हुई है, पौधे की पत्तियां पीली हो रही हैं, तो आपने करना क्या है कि जो फंजीसाइड पाउडर है गुड़ाई करने के बाद, पहले गुड़ाई करनी है, गुड़ाई करने के बाद आपने दो दिन के लिए पानी नहीं देना है। पूरी तरह से जो सॉइल है आपकी उसे हवा लगनी चाहिए। जब सॉइल को हवा लग जाएगी, उसमें से जो नमी है वो ख़त्म हो जाएगी, ड्राई हो जाएगी, तो जो फंगस है वो भी ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि जो मिट्टी की पलटी है वो हो जाएगी, ऊपर वाली मिट्टी नीचे चली जाएगी और नीचे वाली मिट्टी ऊपर आ जाएगी, तो काई सी जम जाती है। जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए इस तरीके से, ये ज़्यादा नमी के कारण होता है ऐसा। तो इसकी जो गुड़ाई है वो काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। इसकी जो गुड़ाई हो जाएगी तो गुड़ाई होने के बाद क्या होगा कि ये फंगस बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, हवा लगेगी इसे, हवा लगने से, धूप लगने से फंगस जो है बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। और साथ में आप हल्दी पाउडर या फिर जो फंजीसाइड पाउडर है वो डाल सकते हैं, ताकि जो दोस्तों आप अपने पौधे को फंगस से बचा सकें, तो आपके पौधे अच्छी ग्रोथ करेंगे, आपके पौधों के ऊपर अच्छे फूल आएंगे। तो ऋषिपाल जी, इन तीन चार काम करने से उनके पौधे अच्छे से चलना शुरू हो जाएंगे।
हाँ जी हाँ जी बिल्कुल बहुत अच्छे चलेंगे बहुत अच्छी ग्रोथ करेंगे।
ओके, तो दोस्तों अगर आपके पौधे अभी तक अच्छे से नहीं चल रहे, पौधों की अच्छी ग्रोथ नहीं हो रही, तो आप ये जो काम है वो अच्छे से ज़रूर करें, आपके पौधे बहुत अच्छे से चलेंगे। तो यही थी आज की वीडियो दोस्तों, अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Bye, take care, happy gardening.